आप सब को सबसे पहले आप इतनी संख्या में हमारे साथ बापू आश्रम आए हैं बापू धाम आए हैं इसके लिए आपको धन्यवाद देते हैं आप सब जानते हैं कि आज गांधी जी का बलिदान दिवस है और आज ही के तिन भोट से में गांधी जी की हत्या कर दी और आप ये जान लिजिए कि गांधी जी के हत्या के प्रियास छे बार किये गए थे छे बार आज हम जिस तरह की परिस्थिती में खरे हैं जिस तरह से समाज के बीच नफुरत फैलाया जा रहा है जिस तरीके से दिन रात हिंदू मुशल्मान करके लोगों के बीच में दूरियां बढ़ाई जा रही है जिस तरीके से अपने ही देश में अपने देश के नागरिकों को दोयम दर्जे का बताया जा रहा है ऐसी परिस्थिती में हम गांधी आश्रम आए हैं विधरवा आए हैं गांधी जी का संदेशा लेने के लिए वही संदेशा जिसमें गांधी कहते हैं कि किसी भी इंसान के साथ किसी परकार का कोई भेदभाव नहीं होगा लेकिन ये कितनी अजीब बात है कि आज हम लोगों को गांधी जी के मूर्ती के उपर माल्यारपन करके माता कस्तुर्वा के उपर माल्यारपन करके बेतिया जाना था और बेतिया में कारिकरम करने के बाद मोतिहारी जाना था लेकिन पुलिस का ये कहना है परशाशन का ये कहना है कि आपका पर्मीशन किंसिल कर दिया गया है कल रात में परसाशन को मुड़ा बात कहने से कुछ नहीं होगा क्योंकि परसाशन परसाशन को सुनना पड़ता है इसलिए अप्तमां परसाशन को आप लोगा इसलिए अप्तमांट्रों स्याग्रा है हिरासट में लिया गया है हम लोग कानून को मनने वाले लोग हैं कितना संख्या में पुलीस है उसने जादा हम लोग हैं कानून को मनते हैं हमसे हमारा नागरिक होने का कागज मांग रहे हैं हम लोग लड़ेंगे और इस बाद के लिए लड़ेंगे कि हमको गांजी और भड़ेंगे और भड़ेंगे बनाना है जड़ेंगे